करिशेशन्स कोट ने ये कोट की औरर्स अशाइट कि थी जूडिशिल कस्टडी से अब पुलीस कस्टडी देने के लिए बोला है तो आज आदिल खान दुरानी को आथरोड जेल से वापिस लाया जाएगा रिमान में पेश किया जाएगा और आगे फिर कोट क्या करते वो अभी हमें पता नहीं है हम अलड़ी बहुत सारे प्रूफ दे चुके हैं हम खाली कोट में यही रिक्वेस्ट करेंगे और सरकारी वकील भी यही रिक्वेस्ट करेंगे कि उसको पुलीस कस्टडी जादा से जादा दिन दी जाए आज मैसुर पुलीस का क्या रोल रहने वाला है कोट में डिपेंड करता है जैसे फालगुने ने कहा के ओशिवारा पुलीस सेशन या मैसूर पुलीस अभी देखते हैं क्या होता है मैसूर पुलीस का कुछ बायाना कोई कोई नया केस नहीं हम कोट में बोलेंगे अभी कुछ बोल के मतलब नहीं है जो भी केस है हमारी एफायर है फॉर्दर स्टेट्मेंट में वही हमारी केस है जज ने चुटी मारी है तो केस जीतने का यह तरीका नहीं है आप लीगली जाओ और अच्छी तरीके से प्रिंसिपली काम करो मॉरल और प्रोफेशनल एथिक्स कुछ होते है अगर आपके हाथ से बाजी निकल रही है इसका मतलब यह नहीं है कि आप जूट बोल रहे हो धंकी देने के लिए हमारे पास टाइम ही नहीं है और क्यूं दे कि अधाने वालों के होते हैं जीतने वाले कोट में जवाब देते हैं और मुझे बहुत जोर से हसी आ रही है इनके एड़ोकेट पे आदिल के कैसे जूटे इल्जाम लगा रहे हैं आपको लगता है यह हारने के वज़े से लग रहे हैं एक बात मैं बोलूँ एक बात बोलूँ उनकी तरफ से जो आता है जो उनको स्टेटमेंट देने हैं देने दीजिए हमें उसका जवाब नहीं उनके पास काईदा है और आदिल तो जेल में तो किसे धंकी दी उनके वकी आपका बेटा 7-8 दिन से जेल में आप लोग मिलने भी नहीं आये हो उनको दूसरी बात राखी को अगर धंकी देनी होती या दिलवानी होती न तो आज कोट के धक्के जो खारी है पुलीस स्टेशन और कोट के धक्के खारी है न वो नहीं खाती और हमारे पास भी इतना टा वो मुझे वो मैं बाद में बात करते हैं